Welcome to finding x और आज जो हम चैप्टर शुरू करेंगे वो है Congruence Of Triangles. अब बोलेंगे सर ये Congruence Of Triangles क्या होता है, या फिर हम लोग ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो मैं ट्रायंगल का एग्जांपल ले लेता हूँ कि कोई भी दो ट्रायंगल मैं यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ सबसे पहले। ठीक है, ये दो ट्रायंगल हम लोग अज्यूम कर लेते हैं यहाँ पर हैं, एक है डी ई एफ और दूसरा है एक्स वाई जेड। ये दो ट्रायंगल अगर हमारे पास में हैं और हमें ये प्रूव करना है कि दोनों सिमिलर हैं। सिमिलर का मतलब ये नहीं होता कि इक्वल हैं, मतलब क्या होगा कि एक जैसे मान लीजिए ये वाली साइड जो है ई एफ जो साइड है, ठीक है, वो एक्स जेड को साथ में अगर सिमिलर है तो, या फिर हमारा डी ई जो साइड है वो एक्स वाई के साथ में सिमिलर हो रही है, मतलब एक रेशियो सा फॉलो हो रहा है। या फिर मैं आपको एकदम सिंपल वे में बताना चाहूँ तो मैं ये बोल सकता हूँ कि ये डी ई एफ जो ट्रायंगल आप देख रहे हैं और एक्स वाई जेड ये वाला जो ट्रायंगल आप देख रहे हैं, इन दोनों ट्रायंगल को अगर हमें congruent प्रूव करना है तो हम लोग छह डिफरेंट वे में हम लोग इस चीज़ को प्रूव कर सकते हैं। तो छह डिफरेंट वे में, जैसे कि मान लीजिए मैं पहले डी ई एफ को ले लेता हूँ और आपको बताता हूँ किस तरह से। अब देखिए डी ई एफ को हम लोगों को अगर एक्स वाई जेड के साथ में congruent प्रूव करना है, मतलब कौन सी साइड किस साइड के साथ में होगी congruent वो बताना होगा और कौन सा एंगल किस एंगल के साथ में होगा। तो हम लोग फिर छह डिफरेंट वे में किस तरह से कर सकते हैं वो बता देता हूँ। मतलब ये मैं एग्जांपल देना चाह रहा हूँ, ये सारे के सारे राइट नहीं होंगे एक साथ, कोई एक राइट होगा इनमें से, ठीक है। तो इसी को हम कर सकते हैं एक्स वाई जेड या फिर एक्स जेड वाई या फिर जेड एक्स वाई या फिर जेड वाई एक्स या फिर वाई एक्स जेड या फिर वाई जेड एक्स। इस तरह से हम लोग छह डिफरेंट वे में प्रूव कर सकते हैं, या फिर ऑप्शन हमारे पास में अवेलेबल है वो हमको चेकआउट करना पड़ेगा या फिर वेरीफाई करना पड़ेगा कौन सी साइड किस साइड के साथ में हो रही है, कौन सा एंगल किस एंगल के साथ में हो रहा है, वो हमें देखना पड़ेगा। तो अब जिस तरह से आपने देखा यहाँ पे छह क्राइटेरिया हमारे बन रहे हैं, उसी तरह से हमारे क्या होते हैं, हमारे पास में टोटल जो टेस्ट बनते हैं वो कितने टेस्ट बन जाते हैं हमारे पास में ऑप्शन में, पाँच। पहला है SAS Test, दूसरा है SSS Test, तीसरा है ASA Test और चौथा है AAAS Test और पांचवा है हाइपोटेनस साइड टेस्ट। और ये होता है केवल फॉर राइट एंगल ट्रायंगल के लिए। आप बोलेंगे सर ये एस एस का मतलब क्या है? एस एस मतलब है side angle side. Similar way में एस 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 मतलब side side side. A S A मतलब क्या है? Angle side angle. A A S क्या है? Angle angle side. मतलब बेसिकली क्या होता है, हमारे पास में टोटल छह क्वांटिटी है, तीन साइड तीन एंगल। तो हम कोई भी तीन को अगर सिमिलर प्रूव कर देते हैं, मतलब दो साइड और एक एंगल को, या फिर तीनों साइड को, या फिर दो एंगल एक साइड को, या फिर दो एंगल एक साइड को। और जो फिफ्थ मैंने लिखा है ये केवल राइट एंगल ट्रायंगल के लिए ही अप्लाई होता है। मतलब एस एस के अंदर में क्या होगा आपको मैं बता देता हूँ अभी। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास में दो ट्रायंगल हैं, इसमें क्या होगा, एक एंगल इक्वल होगा मतलब, ठीक है, एक साइड और दो दूसरी साइड, मतलब दो साइड हो गई। एस एस का मतलब क्या हो गया, दो साइड होंगी इक्वल और एक एंगल होगा। ट्रिपल एस मतलब जो देके रखा हुआ है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे साइड, दूसरी साइड और तीसरी साइड, तीन साइड अगर आपस में क्या होंगी, इक्वल होंगी, तो इसका मतलब क्या होगा, उनके करस्पॉन्डिंग कोई भी टेस्ट के थ्रू हम लोग प्रूव करें, उनके करस्पॉन्डिंग एंगल और करस्पॉन्डिंग साइड भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। मतलब क्या होगा, अगर मैंने इस टेस्ट के थ्रू प्रूव कर दिया कि कोई भी दो ट्रायंगल हमारे क्या सिमिलर हैं, तो इसका मतलब क्या होगा कि ये वाली साइड इसके इक्वल हो जाएगी, ये वाली साइड इसके इक्वल तो ऑलरेडी है ही, और जो बचे हुए दो एंगल आप देख रहे हैं, मतलब ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये भी आपस में क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो जो रिमेनिंग पार्ट्स होते हैं वो भी ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, करस्पॉन्डिंग ट्रायंगल के आपस में congruent हो जाते हैं। ASA Test के अंदर में हमारा क्या होता है, बहुत ही बेसिक लेवल पर हमको देकर के रखा हुआ है, कोई भी दो एंगल जो होंगे आपस में वो इक्वल होंगे, मतलब ये वाला एंगल इसके साथ में हो गया, तो ये वाला एंगल इसके साथ में हो गया, और एक हमारी ये वाली साइड इसके साथ में इक्वल हो गई, ठीक है। ए ए एस में क्या होगा, इसमें भी हमारा दो एंगल और एक साइड इक्वल होगी। तो आप बोलेंगे कि सर हमें पता कैसे लगेगा, यहाँ पे भी दो एंगल और एक साइड है, यहाँ पे भी दो एंगल और एक साइड है। देखिए छोटा सा कैच है। कैच क्या, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर दोनों एंगल आ रहे हैं, उसी के बीच वाली साइड है, मतलब सबके सब एक साथ आ रहे हैं, ठीक है। तो उस केस सिनेरियो के अंदर में हमारा कौन सा लगता है, मतलब इंक्लूडेड साइड होनी चाहिए। अगर वो अप्लाई हो रही तो हमारा क्या लग जाएगा, एंगल साइड एंगल लगेगा। लेकिन अगर इंक्लूडेड साइड नहीं है, जैसे कि मान लिया आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पे ये वाला एंगल इसके इक्वल हो गया, ये वाला एंगल इसके इक्वल हो गया, लेकिन इन दोनों के बीच में जो साथ में एंगल वाली साइड है वो ये वाली हो रही थी ना, अभी वो वाली साइड नहीं है, उसकी जगह पे कौन सी साइड है, ये वाली साइड अगर इक्वल है तो हमारा एंगल एंगल साइड टेस्ट लग जाएगा, ठीक है। उसके थ्रू हम लोग congruent प्रूव करेंगे। हाइपोटेनस साइड टेस्ट के अंदर में क्या होता है, दो ट्रायंगल हैं, दोनों के दोनों राइट एंगल ट्रायंगल होंगे, तो एक तो हमारा क्या हो गया, एंगल ही हो जाएगा, एक साइड हो जाएगी और दूसरी साइड हो जाएगी, मतलब दो साइड और एक एंगल। बट ये राइट एंगल ट्रायंगल होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, हाइपोटेनस साइड टेस्ट बोलते हैं। तो बेसिकली हमारे पास में टोटल ये पांच टेस्ट हैं। आई होप आपको ये बेसिक आइडिया लगा होगा। फिलहाल में अगर आप इतना भी समझ गए ना तो मोर देन इनफ है। आप धीमे धीमे आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, स्पेशली नाइन्थ क्लास के अंदर आपको और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो practice set 13.1 में हमको देके रखा है, in each pair of triangles in the following figures parts bearing identical marks are congruent. मतलब आइडेंटिकल मार्क्स जिनमें हैं वो क्या है, आपस में congruent है। State the test and and correspondence of vertices by which triangle in each pair are congruent. तो हमें बताना है यहाँ पे congruent जो पार्ट है वो हमको ऑलरेडी मेंशन किए गए हैं। जैसे कि मैंने कोई ट्रायंगल देके रखा है W X Z, W X Z और डब्ल्यू वाई जेड, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर में ये वाला जो एंगल है, मतलब एक्स डब्ल्यू जेड मतलब ये वाला जो एंगल हो रहा है, और वाई डब्ल्यू जेड मतलब ये वाला जो एंगल, ये दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, इक्वल हो रहे हैं, हमको मार्क किया गया है। ये वाली साइड में यहाँ पे डबल जो स्लैश किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिंबल बनाया गया कि ये वाला जो सिंबल जहाँ जिस साइड को है वो साइड किसके इक्वल होगी, जहाँ पर फिर से वाला सिंबल होगा वो यहाँ पर बना हुआ है। तो मतलब क्या हो गया, डब्ल्यू एक्स और डब्ल्यू वाई भी आपस में इक्वल हो गए।
और दोनों ही ट्रायंगल के अंदर में आप देखेंगे अगर ध्यान से तो ये वाली साइड डब्ल्यू जेड जो है कॉमन है, डब्ल्यू एक्स जेड है तो यहाँ पे भी डब्ल्यू जेड आ रहा है, डब्ल्यू वाई जेड है तो यहाँ पे भी डब्ल्यू जेड आ रहा है। अब समझ गए ना मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए हमारे पास में साइड है, एंगल है और साइड है, ठीक है, क्योंकि ये कॉमन है, तो साइड एंगल साइड से हमारा क्या हो रहा है, ये congruent हो रहा है। So by S A S test हम लोग लिख देंगे सिंपली। तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा अभी कि X W Z is congruent with Y W Z, ठीक है, एकदम सिंपल सा है, कुछ भी नहीं करना। अब अगर हमारा ये प्रूव हो गया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाएगा, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, ये अंडरस्टूड है। सिमिलर वे में ये एक्स जेड साइड जो है वो जेड वाई के इक्वल हो जाएगी, और बाकी तो हमें ऑलरेडी पता ही है कि वो हैं ही, बाकी के तीन पार्ट तो होंगे कॉमन। तीन पार्ट हमें कॉमन प्रूव करने होते हैं, ये साइड एंगल साइड हमने प्रूव किया, बाकी जो तीन पार्ट बचे हुए हैं ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, congruent हो जाते हैं यहाँ पे। अभी देखिए हमको देके रखे हैं दो ट्रायंगल यहाँ पे, K I J and L I J, दो ट्रायंगल हमको देके रखे हुए हैं। अभी अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो जे आई जो है, के जे आई के अंदर में भी ये वाली साइड इक्वल मतलब कॉमन हो रही है, और यहाँ पे ये वाले ट्रायंगल में भी अगर आप देखें ये वाली साइड कॉमन हो रही है। यहाँ पे 90 डिग्री बना हुआ है, ठीक है, तो 90 डिग्री अगर बना हुआ है तो दोनों ट्रायंगल क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, और हाइपोटेनस भी यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में सिमिलर का मार्क लगा हुआ है ऑलरेडी। यहाँ पे कौन सा टेस्ट लगेगा, हाइपोटेनस साइड टेस्ट लगेगा, और उसके थ्रू हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, K J I is congruent with L J I. Third part में देखिए देख कर रखा हुआ हमको एच जी ई, ठीक है, ये एक ट्रायंगल दे के रखा है, और हमें कौन सा दे करके रखा हुआ है, ई एफ जी दे के रखा हुआ है, ठीक है। दो ट्रायंगल में इस तरह से गिवन है, यहाँ पे मार्क किया गया, देखिए ये वाली साइड इसकी साइड के इक्वल हो रही है, ये वाली साइड इस साइड के इक्वल हो रही है, और ये वाली जो आप साइड देख रहे हैं दोनों ट्रायंगल के लिए क्या है, कॉमन है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, by S S S test H E G F G E. आपने ये पैटर्न जो है वो राइट लिखा है कि नहीं लिखा आप चेक कर सकते हैं। एच ई एफ जी के इक्वल होना चाहिए, तो हो रहा है कि हमारा एच ई हमारा एफ जी के इक्वल हो रहा है, ठीक है, वो हमारा पहली चीज़ चेक हो गई। तो आपको चेक करना है कि आगे हमने राइट लिखा है कि नहीं लिखा है पैटर्न, मतलब ई जी जो है वो जी के इक्वल होना चाहिए, तो वो हो रहा है क्या, तो ई जी जो हमारा कौन सा है, ई जी ये हो रहा है, और जी भी हमारा मतलब वही सेम कॉमन साइड हो रही है दोनों में, तो भी इक्वल है। फिर ई एफ जो है वो जी एच के इक्वल होना चाहिए या सिमिलर होना चाहिए, आप ये भी बोल सकते हैं। तो ई एफ हमारा क्या हो रहा है, ई एफ हमारा ये हो रहा है, और एच जी हमारा क्या हो रहा है, ये हो रहा है, तो वो भी हमारा राइट बैठ रहा है। तो इसका मतलब क्या, हम लोगों ने सब कुछ राइट लिखा है, राइट पैटर्न में लिखा है, क्योंकि आपने एफ जी ई की जगह पे मान लीजिए एफ ई जी लिखा होता तो रॉन्ग हो जाता, ठीक है। तो इन सब बातों का ध्यान रखने के पैटर्न भी फॉलो होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ ये फोर्थ पैटर्न को देकर के रखा हुआ है S M A T P O. अभी देखिए हमारा ओ जो एंगल है वो एस के साथ में इक्वल हो रहा है, ये एस एम जो साइड है वो किसके साथ हो रही है, ओ पी के साथ में हो रही है, ठीक है। और जो एंगल एस एम ए है, ये वाला जो एंगल आप देख रहे हैं वो किसके साथ में हो रहा है, टी पी ए के साथ में हो रहा है, यहाँ पे मार्क किया गया है क्योंकि। अब देखिए यहाँ पे ए एस ए लगेगा कि ए ए एस लगेगा वो आपको सोचना पड़ेगा एक मिनट के लिए। और मैंने आपको बताया था कि अगर दोनों एंगल साथ में ही आ रहे हैं, मतलब एक ही लाइन में आ रहे हैं, और कॉमन साइड भी उसी में आ रही है। अब देखिए ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाली साइड, ये वाला एंगल, ये वाली साइड और ये वाला एंगल, ये तीनों एक साथ में आ रहे हैं, तो मतलब कौन कौन सा लग जाएगा यहाँ पे अभी ASA Test लगेगा, ठीक है। तो हम लिख देंगे यहाँ पे बाय ASA Test. हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा अभी S M A O P T. अब देखिए आपको चेक करना है अगेन, आप वैसे ही चेक कर सकते हैं कि हमारे जैसे मान लीजिए SMA जो एंगल है यहाँ पे मैंने जो लिखा वो OPT के इक्वल है क्या, OPT, हाँ ये वाला एंगल बन रहा है और ये वाला ये वाला बन रहा है, ठीक है। इस तरह से कोई भी जो पार्ट्स आप चेक कर सकते हैं कि आपने पैटर्न जो है वो राइट लिखा है कि नहीं लिखा है। हमें पैटर्न अगर राइट नहीं लिखा, OPT की जगह आपने OTP लिख दिया तो, तो ये रॉन्ग हो जाता, ठीक है। तो आपको कौन से लेटर को किसको आगे पीछे रखना है वो पीछे पे ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। इस पार्ट को लेकर के रखा हुआ देखिए एक साइड आपस में इक्वल है और दो एंगल आपस में इक्वल हो रहे हैं यहाँ पे। अभी देखिए यहाँ पे कौन सा लगेगा, दो एंगल है और एक साइड है, तो ASA लगेगा कि AAS लगेगा वो आपको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या लगेगा हमारा AAS लगेगा, तो यहाँ पे लिख देंगे। क्यों लगेगा, क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए यही वाली साइड जो आप देख रहे हैं वो अगर कॉमन तो है, नो डाउट मैं एग्री कर रहा हूँ, बट यहाँ पे हमको अलग से मेंशन किया गया है कि दोनों अलग अलग साइड हैं वो कॉमन हो रही है, मतलब वो इक्वल दिखाई गई है अलग से। वैसे आप चाहें तो ये भी अप्लाई कर सकते हैं, बट हमको ऑलरेडी बताया गया दो एंगल है तो दो एंगल एंगल हमको यूज़ करने ही पड़ेंगे और अलग से जो साइड मेंशन है वो भी यूज़ करनी पड़ेगी। तो इसके लिए हम यहाँ पे लिख देंगे by SAA test MTN is congruent with STN। I hope आपको समझ में आया होगा। देखने के लिए थैंक यू।